तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Redmi Note 10s के बारे में, क्योंकि बहुत सारा डाउट्स है, CONFUSION है आप लोगों के मन में। तो जिस तरह से एक सवाल था कि पहले मुर्गी आई थी या फिर अंडा, सेम उसी तरह से अभी के समय पे India Redmi Note 10s users के मन में CONFUSION है, इसके बाद कौन सा नया अपडेट आएगा, क्योंकि इस साल मतलब 2023 में अब तक एक भी सिंगल अपडेट नहीं आया है। लास्ट अपडेट जो कि MIUI 13.0.8.0 दिसंबर के महीने में हमें देखने को मिला था, इसके बाद एक भी अपडेट नहीं। फिर Xiaomi ने MIUI 14 लॉन्च किया कुछ दिन पहले, MIUI 13.0.11.0 release हुआ। तो नेक्स्ट सवाल यही है कि इसके बाद नेक्स्ट अपडेट हमें कौन सा देखने को मिलेगा, MIUI 14.0.2.0 का या फिर MIUI 13.0.11.0 का इंडियन यूजर्स के लिए। तो इस वीडियो के अंदर इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे MIUI 14 के बारे में बात करूँ तो MIUI 14 के अंदर कुछ हमें चेंजेस तो देखने को मिलेगा, लेकिन स्पेशली लोग इसी का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि Redmi Note 10s में स्पेशली MIUI 13 या फिर Android 12 update आने के बाद बहुत सारे हमें बग्स, प्रॉब्लम्स, हीटिंग इशूज़ देखने को मिल रहा है। तो एक लोगों के मन में है, होप है कि शायद नेक्स्ट आने वाले अपडेट के अंदर ये सारी प्रॉब्लम्स हमें फिक्स देखने को मिल जाएगा। तो इसीलिए लोग काफ़ी बेसब्री से MIUI 14 का इंतज़ार कर रहे हैं। और ये जानते हुए भी कि MIUI 14 के अंदर एज सच हमें कोई भी नया फीचर्स देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि बस वही एक होप है कि चलो अपडेट आने के बाद जो अभी फिलहाल प्रॉब्लम्स है ये सारा एटलीस्ट फिक्स हो जाएगा। ओके, सो नाउ शुरुआत से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले कुछ दिन पहले Xiaomi ने MIUI 14 को अनाउंस किया, फिर MIUI 14 किस किस स्मार्टफोन्स के लिए गया उसका एक प्रॉपर शेड्यूल निकाला, जो कि इससे पहले MIUI 12 में या फिर MIUI 13 के अंदर हम लोगों ने नहीं देखा था, लेकिन एक्सपेक्ट किया था कि हाँ MIUI 14 के अंदर ये चीज़ देखने को मिल सकता है एंड वो फाइनली मिला। एंड जब MIUI 14 का शेड्यूल आया तो उस टाइम पे जो Redmi Note 10s है ये Q2 2022 के अंदर इसका नाम था। तो ऑफिशियली इसी टाइम के अंदर हमें MIUI 14 का अपडेट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप MIUI 14 के शेड्यूल इससे पहले देख चुके हो तो नीचे एक स्टार मार्क दे के लिखा हुआ था कि ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि जो लिस्ट हमने बताया सिर्फ इसी टाइम पे आएगा, इससे पहले भी आ सकता है एंड थोड़ा बहुत डिले भी हो सकता है। और ग्लोबली MIUI 14 का टेस्टिंग काफी टाइम से चला होता हुआ आ रहा है, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को काफी टाइम पहले से वीडियो बना के बताते हुए आया हूँ। फिर MIUI 14 के लॉन्च के कुछ ही टाइम के बाद हमने देखा कि Xiaomi ने एक नया अपडेट निकाल दिया कुछ कुछ रीजन के लिए, जिसका वर्जन था MIUI 13.0.11.0 का। फिर कुछ दिन पहले MIUI 14 ग्लोबल यूजर्स के लिए रिलीज कर दिया गया, लेकिन हालांकि वो पब्लिक के लिए नहीं था, वो कुछ ही सिलेक्टेड बीटा स्टेबल एक अपडेट था जो कि कुछ ही यूजर्स को यहाँ पे मिला। इसके बाद हम फिर देखते हैं कि MIUI 13.0.11.0 का अपडेट यूरोपियन यूजर्स के लिए निकाल दिया, फिर नेक्स्ट दिन इंडियन यूजर्स के लिए आ गया। और ना अभी की अगर मैं बात करूँ तो MIUI 14 का जो अपडेट है ग्लोबल वाला वो पब्लिक यूजर्स के लिए रिलीज कर दिया है Xiaomi ने। और india के अंदर भी जो रिसेंटली अपडेट रिलीज हुआ MIUI 13.0.11.0 का, वो भी कुछ सिलेक्टेड रैंडम यूजर्स के लिए ही आया, सारे यूजर्स के लिए यानी कि पब्लिक के लिए ये अपडेट अभी भी नहीं रिलीज हुआ है। नाउ अभी मैं आप लोगों को एकदम क्लियर कर देता हूँ, एंड इससे पहले भी मैंने इस चीज के बारे में बताया था आप लोगों को कि अगर Xiaomi का MIUI 14 का अपडेट के बीच ये अपडेट अगर नहीं आता है ग्लोबली काफ़ी सारे और रीजन के लिए, तब हमें MIUI 14 का अपडेट डायरेक्टली देखने को मिलता था।
लेकिन रिसेंटली ये MIUI 13 का अपडेट Xiaomi ने रिलीज़ किया है, जिसमें हमें फरवरी 2023 का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। तो ये अपडेट आने के बाद अब लग रहा है कि हाँ, जो ऑफिशियली Xiaomi ने MIUI 14 के स्केड्यूल के अंदर बताया था कि Q2 2023 के अंदर हमें Redmi Note 10S में MIUI 14 का अपडेट देखने को मिलेगा, तो उसी टाइम हमें देखने को मिलेगा। तो रिसेंटली ये जो नया अपडेट आया है अभी MIUI 13.0.11.0 का, ये सबसे पहले तो पब्लिकली सारे यूजर्स को नहीं मिला है, तो कुछ ही दिनों के अंदर ये अपडेट सबसे पहले हमें इंडियन यूजर्स के लिए देखने को मिलेगा। और ये जो MIUI 13 का अपडेट है जो अभी अभी इंडियन यूजर्स को देखने को मिला है, ये अराउंड फरवरी के मिड में हमें पहली बार ग्लोबली देखने को मिला था। तो अगर मैं इसी टाइमलाइन को पकड़ के चलूँ एंड इससे पहले भी सेम चीज़ हम लोगों ने देखा था कि जो अपडेट सबसे पहले ग्लोबली आता है उसके जस्ट 20 से 30 डेज के अंदर हमें india में भी ये अपडेट देखने को मिल जाता है। एंड अभी के समय में MIUI 14 का अपडेट ग्लोबली आया है, तो यहाँ से आई थिंक आप समझ गए होंगे कि अभी के समय में हमें जो सबसे पहला अपडेट देखने को मिलेगा वो MIUI 13.0.11.0 का देखने को मिलेगा, जो कि एक हफ्ते के अंदर अंदर सारे यूजर्स को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट होगा जो हमें अप्रैल के महीने में देखने को मिलेगा इंडियन यूजर्स के लिए, वो होगा MIUI 14 का अपडेट। तो अगर आपके पास भी Redmi Note 10S है तो अभी आप थोड़ा सा सब्र करो, सारे यूजर्स को ये अपडेट मिल जाने दो MIUI 13.0.11.0 का, जिसमें हमें सिर्फ फरवरी 2023 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। एंड इससे पहले भी जो दो तीन अपडेट्स आया है Redmi Note 10S users के लिए, सेम टाइप का ही अपडेट है, मतलब साइज बहुत ही कम, सिर्फ एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच को एंड कुछ सिक्योरिटी को इंप्रूव किया गया है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद जो अप्रैल के महीने में हमें अपडेट देखने को मिलेगा अराउंड अप्रैल के मिड में, वो होगा MIUI 14 का Indian Redmi Note 10S users के लिए। और यहाँ पे मैं आप लोगों को एक और बार क्लियर कर दूं कि जो MIUI 14 का अपडेट आएगा Redmi Note 10S users के लिए, यहाँ पर भी आप एक्सपेक्ट मत करो कि आपको बहुत सारे चेंजेस अपडेट्स देखने को मिलेगा, सॉरी अपडेट्स नहीं फीचर्स देखने को मिलेगा। हाँ, वैसे क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेगा MIUI 14 update आने के बाद, इसके बारे में मैंने डिटेल में इस वीडियो के अंदर बात किया हूं, आप जाके वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। तो आई होप आपके मन में जितने भी डाउट्स था, कंफ्यूजन था Redmi Note 10S को लेके, ये सारा क्लियर हो गया होगा। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। अगर आपके मन में अभी भी कोई और डाउट्स है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.